कि अधिया है यूवरिवन स्सेलाम अलेकुम क्या हाल चाले अमीद करती हूं सब खुश होंगे और फिट होंगे जी तो आज हम बना रहें कॉंड कोफी तो हम एक चाहिए जूसर और जूसर में हमने डाला है वन टेबली स्पून कोफी त्री टेबली स्पून मिल्क हमने ड्राइ लिया है ठीक है जी और हमने तीन टेबली स्पून डाले हैं चीनी चीनी अब कम ज्यादा अपनी मर्जी से कर सकते हो और फोर से फाइफ टेबली स्पून हमने डाला है इसमें पानी तो पानी डालने के बा यह दिखे मिक्स हो रही है और यहां पे चली गई थी लाइट तो हमने क्या किया पूरा जो लीकवर्ड था वो उने डाला एक बाउल में और हमने हैंड मिक्सर लिया है उससे हम इसकी बहुत अच्छे से ब्लेंग्डिंग करेंगे बहुत अच्छे से फैंटना है ताके कॉफ थिया था ताकि तक कि ठंडा ओ जाए और अब हम इसम में दाल रहे हैं बरफ बरफ हम सब्सक्राइब है थोड़ से जादा डाली है क्योंकि कोल कोफी है तो बरफ ना होई तो पहिर क्या हूआ पिर हमने जो मिक्सर बना के रखा था वह सारा हम इसमें डालेंगे ग there इंग हम यह हमारे पास दूद है चलिए हम दूद आइड करते हैं यह लिजेए दूद्ध हमने लिजे अमने अड़े ओपते हम उच्छा से घर भी गया था यह क्या हम दूद्ध आइड कर रहे हैं इसमें और हम सकन में दूद्ध्ध केसाथ चमच के साथ ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए दुद के साथ कॉफी तो ये लेकिं जी माशालला से बहुत टेस्टी कॉफी बनी थी और आप लोगों ने भी ज़रूर ट्राइक करके मुझे लाजमी बताइएगा कि कैसी बनी आप लोगी कॉफी और बाकी की जो कॉफी लोगे वे थे वो हमने इसके उपड़ डाल देने थोड़े से यह लिए जी हमारी जो कॉफी है वो हो गई है तयार और लास्ट में आप देख लें कैसी बनी है तो आपने मुझे ना लास्ट में बताना है कि कॉफी कैसी बनी है और कमेंट लास्ट में गिया करें और लाइक किया करें और सब्सक्राइब तो लास्ट में करें आप तो सब्सक्राइब करती वीडियो देखके चले जाते हैं तो इन्शाला है नेक्स वीडियो में फिर मुलाकात हो भी अभी के लिए अजाज़त दीजिए अल्ला आफ़ेश